Hello friends, welcome back to our channel. आज हम बनाते हैं Shahi paneer Korma. आज हमने इसे घर में जो भी सामान अवेलेबल है उसी में इसे बनाया है, फिर भी इसका टेस्ट एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल आया है और बहुत ही लाजवाब हमारी सब्ज़ी बनी है। हमने इसे गैस पर बनाया है, लेकिन इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा एकदम चूल्हे की तरह आया है। तो इसकी भी एक सीक्रेट है, वो आपको वीडियो में आगे पता चलेगा। तो चलिए फिर देखते हैं हमने इसे कैसे बनाया है। Shahi paneer Korma बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार medium size के प्याज ले लिए हैं, जिसे मैंने पतले और लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया था और जिसे हम ऑयल के गर्म होते ही मैंने इसमें ऑयल में हमें उसे fry कर लेना है। जिस तरह से हम बिरयानी के लिए प्याज fry करते हैं उसी तरह से हमें यहाँ पर भी प्याज fry करना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी प्याज भी तल चुकी है। इसी तरह से हम सेकेंड बैच भी यहाँ पर तल लेंगे। फर्स्ट टाइम जब हम ऑयल डालते हैं तभी हमें गैस का फ्लेम जो है वो हाई पे रखना है। फिर धीरे धीरे हमें जैसे ही ब्राउन होने लगते हैं प्याज, उस टाइम पे हमें फ्लेम गैस का कम कर देना है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी सारी प्याज तलकर एकदम रेडी हो चुकी है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कितनी कुरकुरी हमारी प्याज तैयार हो चुकी है। तो इसी तरह से हमने प्याज तैयार कर लिया है। अभी हम इसका पेस्ट बना लेंगे फाइन सा। यहाँ पर हमने सारे मसाले पीस लिए हैं। यहाँ पर मैंने लिया है पाँच से सात काजू और पाँच मैंने लिए थे बा, बादाम और दो टीस्पून मैंने लिए थे magajbee Watermelon seeds. उसे मैंने पानी में भिगो के दो घंटे रखने के बाद उसे पीस लिया था। और यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्च और लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लिया था। और यहाँ पर मैंने लिए हैं, हमने जो प्याज fry कर लिए थे उसका पेस्ट है। और ये मैंने medium size के तीन टमाटर जिसे मैंने बॉईल करके उसकी जो स्किन है वो निकालने के बाद, पील करने के बाद उसका यहाँ पर Puree बना लिया है। और ये सारे हमारे पेस्ट बन के यहाँ पर रेडी हैं। तो अभी हम चलते हैं ग्रेवी बनाने की ओर। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा सा बर्तन ले लिया है, जिसमें मैंने दो टेबलस्पून घी और दो टेबलस्पून oil ऐड किया है। अगर आप चाहो तो पूरी सब्ज़ी आप घी में भी बना सकते हैं और या फिर रेगुलर जो हम ऑयल यूज़ करते हैं उसमें भी बना सकते हैं। लेकिन ये शाही है, इसीलिए हम इसमें घी का घी ऐड करना ज़रूरी है। ऑयल के गर्म होते ही हम इसमें एक तेज़ पत्ता, दो हरी इलायची और चार हमने काली मिरी ले ली है और एक इंच हमने दालचीनी का टुकड़ा लिया है। और इसी में हम ऐड कर देंगे हमने जो Tomato का Puree बना के रखा था उसे।
हमने Tomato को बॉईल करके ही उसकी Puree बनाई थी तो इसे हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। इसे थोड़ा सा फ्राई करते ही हम इसमें ऐड कर देंगे। जो हमने onion fry करने के बाद जो पेस्ट बना के रखा था, उसे भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। इसे भी हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके पकते ही हम इसमें ऐड कर देंगे हरी मिर्च, अदरक और लहसुन का पेस्ट, जिसे मैंने ग्राइंड कर लिया था। इसे भी हम इसी में ऐड कर देंगे। सारे पेस्ट को ऐड करने के बाद हम इसे दो से तीन मिनट पकने देंगे और इसके पकते ही अभी हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने काजू, बादाम और Watermelon seeds का जो पेस्ट बना के रखा था, उसे भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छी तरह से मिलाते हुए पका लेंगे। अभी हम ग्रेवी को अच्छी तरह से पकने देते हैं और दो से तीन मिनट के बाद ये देखिए यहाँ पर हमारी ग्रेवी का कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छे से और ऑयल भी साइड में आ चुका है। अभी इसमें हम सारे सूखे मसाले ऐड कर देंगे। सूखे मसाले में मैंने लिया है एक से डेढ़ टीस्पून kitchen king masala लिया है, एक डेढ़ स्पून धनिया पाउडर लिया है, आधा टीस्पून हल्दी ली है, दो टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून मैंने यहाँ पर नमक ले लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और अगर आपके पास kitchen king masala नहीं है तो शाही पनीर मसाला या कोई भी सब्ज़ी वाला मसाला है आपके पास पनीर वाली सब्ज़ी का, तो आप उसे भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। अभी हम सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पका लेंगे और इसके अच्छे से मिक्स होते ही हम इसमें ऐड करेंगे अमूल का जो fresh cream आता है वो मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबलस्पून यहाँ पर ले लिया है। और अगर आपके पास fresh cream नहीं है तो आप दूध के ऊपर जो मलाई आती है उसे लेकर अच्छी तरह से फेंट कर इसका भी इस्तेमाल यहाँ पर आप कर सकते हैं। fresh cream के ऐड करते ही यहाँ पर ऑयल एकदम साइड में आ चुका है। आप देख सकते हैं ऑयल एकदम से साइड में आ रहा है। तो ये है हमारा मसाला एकदम अच्छी तरह से यहाँ पर पक चुका है। ग्रेवी भी देखिए एकदम सॉफ्ट बनी है और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है और ऑयल भी एकदम सेपरेट होने लगा है। अभी हम यहाँ पर पनीर ऐड कर देंगे। पनीर मैंने 200 ग्राम लिया है, जिसे मैंने छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। पनीर को हम अच्छी तरह से ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करते ही हम इसमें ऐड करेंगे पानी। पानी मैंने यहाँ पर एक गिलास लिया है, लेकिन मैं ग्रेवी के हिसाब से ही पानी ऐड करूँगी। तो अभी मैंने यहाँ पर आधा ग्लास पानी ऐड किया है और अगर लगता है मुझे तो मैं फिर से ऐड कर दूँगी। तो आप अपने, आपको थिक ग्रेवी पसंद है या पतली ग्रेवी पसंद है तो आप उस हिसाब से यहाँ पर पानी ऐड कर सकते हैं।
मैंने यहाँ पर पूरा एक गिलास पानी ऐड किया है और इसे अभी हम, आप देख सकते हैं ग्रेवी ठंडी होने के बाद फिर से ये गाढ़ी हो जाएगी, इसीलिए मैंने इतना इसे पानी ऐड किया है। और अभी हम इसे ढक्कन रखकर अच्छे से एक बॉईल आने देंगे। सब्ज़ी में बॉईल आते ही हम लीड हटाकर इसमें एक टीस्पून जितना गरम मसाला और आधा टीस्पून जितना मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी ऐड कर दी है। कसूरी मेथी को मैंने थोड़ा ड्राई रोस्ट करके उसका पाउडर करके यहाँ पर ऐड किया है। हम गैस बंद कर देंगे। अभी मैंने सब्ज़ी को Smokey Flavour देने के लिए यहाँ पर एक कटोरी ले ली है। कटोरी में जो कोयले का पीस आता है उसे अच्छी तरह से गर्म करके उसके ऊपर मैंने यहाँ पर घी डाल दिया है और आप देख सकते हैं पूरा स्मोक हो चुका है। अभी हम ढक्कन लगाकर इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा चूल्हे जैसा टेस्ट आएगा। और यहाँ पर हमारा रेस्टोरेंट जैसा स्मोकी टेस्ट वाला Shahi paneer Korma एकदम तैयार है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्रेवी भी कितनी अच्छी सॉफ्ट बनी है और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है और टेस्ट में तो बहुत ही लाजवाब है। तो आप भी इसे ट्राई करिए और अपने कमेंट्स हमारे साथ शेयर करिए। आपके कमेंट्स से हमें मोटिवेशन मिलता है नए नए वीडियोस बनाने के लिए। और अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक करना ना भूलिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। तो मिलते हैं ऐसे ही नई रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय।